नमस्कार दोस्तों, मैं Abhishek Patel ReEducation IAS academy पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज आप लोगों ने इतिहास विषय का दूसरा टेस्ट दिया और अब समय है कि उस टेस्ट की विस्तृत व्याख्या की जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन अलाउद्दीन खिलजी के लिए सही नहीं है। इस प्रश्न को हल करने से पहले थोड़ा हम खिलजी वंश या उसके संस्थापक और अलाउद्दीन खिलजी के बारे में जान लेते हैं। खिलजी वंश की स्थापना सन 1290 ईस्वी में जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने किया, लेकिन उसके छः साल बाद अलाउद्दीन खिलजी ने इलाहाबाद में कड़ा के निकट जलालुद्दीन खिलजी की हत्या कर दी और खुद दिल्ली का सुल्तान बना। अलाउद्दीन खिलजी के विषय में कहा जाता है कि वह पहला ऐसा सुल्तान था जिसके शासनकाल में धर्म हावी नहीं था। ठीक है, धर्म शासन पे हावी नहीं था, जबकि उसका जो शासन था वो धर्म पे हावी नहीं था। ठीक है, उसका शासन धर्म पर हावी था। वह यहाँ तक कि वो नया धर्म चलाता था, चलाना चाहता था, जैसे कि हिंदू धर्म मुस्लिम है, ठीक है, सिख ईसाई, उसी प्रकार से एक नया धर्म चलाना चाहता था, लेकिन उलेमाओं ने विरोध किया, वो नया धर्म नहीं चलाया। लेकिन उसके अंदर एक बहुत बड़ी महत्वाकांक्षा थी, वह द्वितीय सिकंदर बनना चाहता था। उसने अपने आप को सिकंदर ए सानी की उपाधि भी दी। ठीक है, उसने अपने आप को क्या उपाधि दी? सिकंदर ए सानी की। ठीक है, सिकंदर ए सानी की उपाधि दी। अब अगर मुझे ही दूसरा सिकंदर बनना है तो क्या सामंतों की सेना, छोटी छोटी सेना से मैं विश्व विजय कर पाऊंगा? नहीं कर पाऊंगा। तो उसने सबसे पहले क्या की, अस्थाई सेना रखी और बोला कि अस्थाई सेना मैं रखूंगा, आपको मेरे लिए लड़ना है और कोई दूसरा काम आपको नहीं है, आपको नगद वेतन भी दिया जाएगा। लेकिन इतनी बड़ी सेना, जब उसने अस्थाई सेना की बात की तो भर्ती बहुत ज़्यादा होगी। उसके पास उस समय सल्तनत काल की सबसे बड़ी सेना थी अलाउद्दीन खिलजी के पास। और ये कहा जाता है कि यदि इतनी बड़ी सेना को अलाउद्दीन खिलजी सामान्य वेतन देता तो भी उसका जो पूरा खजाना था पाँच से छः साल में खाली हो जाता। तो इसको मैनेज करने के लिए उसने क्या किया, उसने कहा कि मैं बाजार को नियंत्रित करूंगा और मूल्य नियंत्रण प्रणाली उसने लागू की। लागू नहीं की, बहुत दृढ़ता से लागू की। उसने ये कहा कि यदि कोई व्यापारी कम तौलता है तो उसके शरीर से मांस काट लिया जाएगा और बाजार में उसका गुप्तचर भी टहलते रहते थे। इससे क्या हुआ कि बाजार में किसी भी वस्तु का दाम बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ा। ठीक है, एक नियम कानून के दायरे में रहा। और जब बाजार में खाने की वस्तुएं सस्ती थी तो उसने वेतन कम दिया। अब सेना अस्थाई थी, अस्थाई सेना थी तो उसने कहा कि अब जो लूटा जाएगा, किसी भी राज्य पे आक्रमण करेंगे, हम जीतेंगे, उस, उस राज्य को लूटेंगे, अब जो लूटा जाएगा उसमें जो धन मिलेगा अब उसका तीन बटा चार हिस्सा मेरा होगा। ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी के समय में लूट के धन का तीन बटा चार हिस्सा राज्य के पास जाता था, एक बटा चार हिस्सा सैनिकों में बांटा जाता था। ठीक है, इससे पहले क्या था, एक बटा चार राज्य के पास जाता था, तीन बटा चार सैनिकों में बढ़ता था। वो चीज़ यहाँ पे खत्म हो जाती है।
ठीक है, लेकिन अब इतनी बड़ी सेना को अगर आपको वेतन देना है तो सभी सेना की हुलिया तो पता होना चाहिए। तो सबसे पहले इसने घोड़े दागने और सैनिकों की हुलिया लिखने की प्रथा भी शुरू कर दी। ठीक है, इसने सैनिकों की हुलिया लिखने की भी प्रथा शुरू कर दी। और इसके साथ साथ उसने कर भी बढ़ाए। उसने कृषि पे जो कर था वो एक बटा दो कर दिया, मतलब पचास प्रतिशत कर दिया। उसने झोपड़ी पर भी कर लगा दिए, मतलब जो झोपड़ी पे कर लगता था उसको गढ़ी कर कहा गया, गढ़ी कर। ठीक है, और उसने जो दूध देने वाले पशु थे उन पे भी कर लगाया, उसको चराई कर कहा जाता था। ठीक है, तो इतनी उसने व्यवस्था की अपने सिकंदर सानी बनने के लिए। यदि आप इन सब चीज़ों को एक दूसरे से जोड़ के रखेंगे तो आपको ये सब चीज़ें याद रखेंगे, क्योंकि यदि आप ही सिकंदर सानी बनना चाहेंगे तो आपको इतनी व्यवस्था करनी पड़ेगी। ठीक है, तो याद करने वाली इसमें कोई चीज़ें नहीं, एक दूसरे से कनेक्ट कीजिए, ये चीज़ें आपको याद रहेंगी। ठीक है, अब अपने प्रश्न को हम देखते हैं। हमारा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन अलाउद्दीन खिलजी के लिए सही नहीं है। तो पहला कथन हमारा है कि उसने सिकंदर सानी की उपाधि धारण की। हाँ, उसने सिकंदर सानी की उपाधि धारण की थी क्योंकि वो द्वितीय सिकंदर बनना चाहता। वह नया धर्म चलाता, चलाना चाहता था। हाँ, वह नया धर्म भी चलाना चाहता था, लेकिन बाद में उसने चलाया नहीं। ठीक, उसने सार्वजनिक वितरण प्रणाली की शुरुआत की, ये भी सही है। उसने मूल्य नियंत्रण नीति लागू की, हाँ ये भी सही है, क्योंकि उसी के द्वारा उसने बाजार पर नियंत्रण स्थापित किया। अगला ऑप्शन है कि उसने घर या चराई कर लगाया, तो ये भी सही है कि उसने घरों पे कर लगाया था। ठीक है, यदि आपके पास झोपड़ी है, आपके पास मकान है, तो आपको घरी या गढ़ी कर देना पड़ेगा। यदि आपके पास दुधारू पशु है तो आपको चराई कर देना पड़ेगा। ठीक है, उसने सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किया नहीं, ये सांकेतिक मुद्रा इसने नहीं चलाया था, सांकेतिक मुद्रा मोहम्मद बिन तुगलक ने चलाया था, तो ये ऑप्शन ये गलत है। ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी के विषय में यह भी कहा जाता है कि वह कहता था कि मैं नहीं जानता कि कानून की दृष्टि से क्या उचित है और क्या अनुचित है, मैं राज्य की भलाई अथवा अवसर विशेष के लिए जो उपयुक्त समझता हूँ उसी को करने की आज्ञा देता हूँ। अंतिम न्याय के दिन, मतलब जब वो मरेगा, जन्नत में जाएगा, कहाँ जाएगा, उस दिन मेरा क्या होगा मैं नहीं जानता। ठीक है, उसका एक ही मोटिव था कि जो जनता के पक्ष में हो मैं वो सब काम करूंगा, चाहे वो धर्म के खिलाफ ही क्यों ना हो। ठीक है, अगला प्रश्न हमारा है, अलाउद्दीन खिलजी के प्रसिद्ध सेनापतियों में किसकी मंगोल के विरुद्ध लड़ाई में मृत्यु हुई थी? तो ये हुई थी मृत्यु जफर खां की। उसका एक बहुत ही बहादुर, बहुत ही बहादुर सेनापति था जिसकी मंगोलों से लड़ते हुए युद्ध, मतलब इसकी मृत्यु हुई थी।
जब अलाउद्दीन खिलजी गद्दी पर बैठा तो मंगोलों के साथ उसके कुल मिला के छह युद्ध हुए थे, ठीक है। बारह सौ सत्तानवे से छियानवे में वो बैठा गद्दी पर अपने ससुर को मार के, क्योंकि जलालुद्दीन का ये था भतीजा, बाद में जलालुद्दीन ने अपनी बेटी की शादी से कर दी, दामाद बन गया, तो इसने जलालुद्दीन खिलजी की हत्या कर दी बारह सौ छियानवे। उसके बाद बारह सौ सत्तानवे से तेरह सौ छः तक उसने छः बार मंगोलों से युद्ध लड़ा, ठीक है, छः बार मंगोलों से युद्ध लड़ा। उसमें एक बार उसका सेनापति था जफर खां, जफर खां की मंगोलों के विरुद्ध लड़ते हुए मृत्यु हो गई थी, ठीक है। ये बहुत साहसी और बहुत ही वीर सेनापति इसका था। अगला प्रश्न हमारा है, और इसमें देखिए कि मलिक काफूर कौन था, इसका भी एक सेनापति था, ठीक है। इसको अलाउद्दीन खिलजी ने दक्षिण की तरफ भेजा था, ठीक है। दक्षिण की आप विजय करिए, वहां पे जितना धन आए लूट के लाइए। मलिक काफूर ज़्यादातर दक्षिण के अभियान पे था और उलूग खां जो है ये बलबन का पुकारू नाम है, ठीक है। बलबन को उलूग खां के नाम से जाना जाता था, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय देवगिरी का शासक कौन था? अलाउद्दीन खिलजी ने जब आक्रमण किया था उस समय देवगिरी का शासक रामचंद्र देव था, ठीक है। उस समय देवगिरी का शासक कौन था? रामचंद्र देव था। और रामचंद्र देव को हराने के बाद उसने बोला कि अब आप क्या करेंगे, आप हमें पर ईयर जो आप कमाएंगे उसका हिस्सा देंगे। लेकिन उन्होंने क्या किया कि दो तीन साल उसने जो कुछ कमाया था उसका हिस्सा नहीं दिया। फिर अलाउद्दीन खिलजी ने मलिक काफूर को भेजा, मलिक काफूर को भेजा रामचंद्र देव के राज्य में। मलिक काफूर वहां गया, रामचंद्र देव को हराया, वहां लूटपाट की। उसके बाद रामचंद्र देव और उसके कुछ सगे संबंधी को लेके आया अलाउद्दीन खिलजी के महल में, जहां पे अलाउद्दीन खिलजी ने उसके साथ बहुत ही सम्मानपूर्वक व्यवहार किया, ठीक है। और उसे राय रायन की उपाधि दी और छः महीने बाद उसको एक लाख सोने का टंका देकर उसे उसके राज भेज दिया, ठीक है। ये प्रश्न पूछा जाता है कि अलाउद्दीन खिलजी ने किसे राय रायन की उपाधि दी, तो किसको दी थी? रामचंद्र देव को दी थी, ठीक है। इसलिए मैंने इसका व्याख्या किया कि ये प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जाता है। हमारा अगला प्रश्न है कि तेरह सौ छह ईस्वी के बाद अलाउद्दीन खिलजी के समय दिल्ली के सुल्तान तथा मंगोलों के बीच सीमा क्या थी? देखो बारह सौ सत्तानवे से तेरह सौ छह ईस्वी तक उसने कुल छह युद्ध लड़े और छह युद्ध लड़ने के बाद ये निर्णय हुआ कि आप सिंधु नदी से पार इस तरफ नहीं आएंगे, हम सिंधु नदी के उस पार नहीं जाएंगे। इसी पे ये युद्ध जाके समाप्त हुआ। तो सिंधु नदी क्या था, उनके बीच की सीमा थी। अगला प्रश्न हमारा है, सैनिकों को नगद वेतन देने और सैनिकों को हुलिया लिखने तथा घोड़े दागने की प्रथा किसने शुरू की थी? ये शुरू की थी अलाउद्दीन खिलजी ने, ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी ने ये प्रथा शुरू की थी, क्योंकि उसके पास इतनी बड़ी सेना थी कि यदि उनका हुलिया ना लिखता और घोड़ों को दाग के उस पर निशान ना लगाता तो घोड़ों को राशन भी ना दे पाता, ना अपने सैनिकों को नगद वेतन दे पाता, ठीक है। क्योंकि अगर हुलिया किसी का पता ही नहीं है तो कैसे आप वेतन देंगे कि आदमी कई बार लेके चला जाएगा। तो उसने हुलिया लिखने, घोड़ों को दागने की प्रथा शुरू की थी, ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी ने। और इसमें और ऑप्शन को हम लोग देख लेते हैं इसी समय। जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने क्या की थी? खिलजी वंश की स्थापना की थी 1290 में। अलाउद्दीन खिलजी कौन था? उसी का भतीजा और दामाद था, ठीक है। मुबारक खिलजी कौन था? मुबारक खिलजी जो था ये खिलजी वंश का आखिरी शासक था, ठीक है, ये खिलजी वंश का आखिरी शासक था। और मोहम्मद बिन तुगलक जो है ये तुगलक वंश का था, ठीक है, तुगलक वंश का था, इससे इसे कोई लेना देना नहीं। अगला प्रश्न हमारा है कि अलाउद्दीन खिलजी के निम्न सेनाध्यक्षों में से कौन सा तुगलक वंश का प्रथम सुल्तान है? तो अलाउद्दीन खिलजी का एक सेना अध्यक्ष था गाजी मलिक, जिसे गयासुद्दीन तुगलक कहा जाता है, ठीक है, गयासुद्दीन तुगलक। अलाउद्दीन खिलजी के मरने के बाद जब ये राज्य खत्म हुआ, होने के कगार पे था, तो इसने क्या किया, तुगलक वंश की स्थापना की, ठीक है, तुगलक वंश की स्थापना की। तो कौन था? गाजी मलिक या गयासुद्दीन तुगलक। हमारा ये ऑप्शन सही है। गाजी मलिक के बाद या गयासुद्दीन तुगलक के बाद तुगलक वंश का राजा कौन बना? मोहम्मद बिन तुगलक, ठीक है। और मोहम्मद बिन तुगलक के बाद फिरोज तुगलक बना, और फिर उसके बाद तुगलक वंश का जो आखिरी राजा था वो कौन था? नसीरुद्दीन मोहम्मद तुगलक, ठीक है। सबसे पहला पहला तुगलक वंश की स्थापना किसने की? गयासुद्दीन तुगलक या गाजी मलिक ने। उसके बाद दूसरा उसका जो शासन शासक बना वो कौन था? मोहम्मद बिन तुगलक। फिर उसके बाद फिरोज तुगलक और आखिरी शासक नसीरुद्दीन मोहम्मद तुगलक, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न है, किस वंश के शासक ने सबसे अधिक समय तक देश में राज किया? सबसे अधिक समय तक अगर किसी ने राज किया तो किसने किया? तुगलक वंश ने, ठीक है। सबसे अधिक समय तक राज किया तुगलक वंश ने। सबसे कम समय तक अगर किसी ने राज किया तो खिलजी वंश ने, ठीक है। खिलजी वंश ने कुल बारह सौ छियानवे से उसने शुरू की, 1290 से, और 30 साल 1320 में इनका खत्म हो गया। 30 साल तक खिलजी वंश ने शासन। सबसे लंबा शासन जिसका था वो तुगलक वंश का, सबसे छोटा जो शासनकाल था वो खिलजी वंश का था। अगला प्रश्न है कि दिल्ली के किस सुल्तान ने एक पृथक कृषि विभाग अमीर ए कोही की स्थापना की तथा फसल चक्र की योजना बनाई थी, ठीक है। इसका सही उत्तर हमारा है मोहम्मद बिन तुगलक, ठीक है। मोहम्मद बिन तुगलक ने सबसे पहले अमीर ए कोही, ठीक है, कृषि कृषि की स्थिति सुधारने के लिए अमीर ए कोही विभाग की स्थापना की थी। और मोहम्मद बिन तुगलक के विषय में कहा जाता है कि इसने सांकेतिक मुद्रा चलाई, ठीक है, इसके शासनकाल में चांदी की बहुत ज़्यादा कमी हो गई थी, इसलिए चांदी को बचाने के लिए इसने क्या किया, तांबे और कांसे की मुद्रा चलाई, जिसके जिसकी जो वैल्यू थी वो चांदी के बराबर थी। जैसे इस समय हमारे पास जो पाँच सौ रुपये हज़ार रुपये की जो नोट आती है या दो हज़ार की नोट आती है, उसकी वैल्यू क्या होती है, उसकी वैल्यू उस समय के सोने के बराबर होती है। तो वो ये भी क्या एक प्रकार की सांकेतिक मुद्रा है। लेकिन जो तुगलक ने चलाई थी, ठीक है, मोहम्मद बिन तुगलक ने सांकेतिक मुद्रा चलाई थी, वो सफल नहीं हो पाई थी, ठीक है, वो सफल नहीं हो पाई थी। तो अमीर कोही की स्थापना किसने की थी, अलाउ मोहम्मद बिन तुगलक ने, ठीक है। और सांकेतिक मुद्रा अगर पूछी जाए तो मोहम्मद बिन तुगलक ने शुरू की थी, ठीक है। उसने कौन सा ऐसा सुल्तान है जिसने दिल्ली से देवगिरी या दौलताबाद राजधानी ले गई, उसका भी आंसर मोहम्मद बिन तुगलक है, ठीक है। इसके शासनकाल में इब्न बतूता, ठीक है, भारत आया था, जो कि मोरक्को देश का निवासी था, ठीक है, अफ्रीकी देश में पड़ता मोरक्को, उसका निवासी था इब्न बतूता, तेरह सौ तैंतीस में आया था। और इब्न बतूता की एक किताब है रहेला, जो काफ़ी पूछी जाती है, ठीक है, उसमें उस समय तुगलक वंश के बारे में इसने वर्णन किया। तो इसका हमारा सही उत्तर हो जाएगा मोहम्मद बिन तुगलक ने अमीर कोही की स्थापना की। अगर सांकेतिक मुद्रा की बात की जाए तो मोहम्मद बिन तुगलक ने की थी। इल्तुतमिश कौन था? इल्तुतमिश कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम था। और बलबन कौन था? इल्तुतमिश का गुलाम था, ठीक है। अलाउद्दीन खिलजी के बारे में बहुत सी बातें हमने सीख ली, तो यहाँ पे उसकी चर्चा करने की जरूरत नहीं है, ठीक। हमारा अगला प्रश्न है कि दिल्ली का वह सुल्तान कौन था जो राजधानी को दिल्ली से दौलताबाद, अभी मैंने बताया कि वो मोहम्मद बिन तुगलक ही था। मोहम्मद बिन तुगलक ने राजधानी दिल्ली से दौलताबाद ले गया। इसे सर्वाधिक विद्वान, खगोल शास्त्र, गणित का और विज्ञान का ज्ञाता माना जाता था, ठीक है। यह पढ़ा लिखा बहुत था, इसके पास ज्ञान का भी भंडार था, लेकिन इसने जो अपने प्रयोग किए उसको ये सही से लागू नहीं कर पाया, ठीक है। इसने बहुत ज़्यादा प्रयोग किए, इसने भूमि सुधार करनी चाहिए, अमीर कोही की स्थापना की, वो सोचा कि चांदी ना खराब हो, उसने सांकेतिक मुद्रा चलाई, ठीक है। उसने क्या नाम है ऐसे बहुत से कार्य किए, लेकिन इसका कोई भी कार्य सफल नहीं पाया। अलाउद्दीन खिलजी ने जो काम किए उसको सफल हुए, ठीक है। बलबन ने जो काम करने की कोशिश की उसमें सफल हुआ, लेकिन इसके साथ क्या था, ये कभी सफल नहीं हो पाया। इसलिए इसे स्वप्नशील, पागल और रक्त पिपासु कहा जाता है। जैसे मैं कहूँ कि मैं आपका डेढ़ दो लाख रुपए लगा रहा हूँ इस कंपनी में, आपको बहुत ज़्यादा मुनाफा दूंगा, पता चले जिसमें लगा वो कंपनी डूब जाए तो आप मुझे गाली देंगे ना, लेकिन मेरा जो मोटिव था वो गलत नहीं था। तो मोहम्मद बिन तुगलक का जो करने का जो सोच थी वो गलत नहीं थी, लेकिन वो कभी कोई चीज़ ढंग से कर नहीं पाया, ठीक है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मोहम्मद बिन तुगलक, ठीक है, मोहम्मद बिन तुगलक। अगला प्रश्न हमारा है कि मोरक्को देश का मूल निवासी अपने इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया था? ये मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आया था। इसकी किताब का नाम क्या है? रहेला। यह 1333 में भारत में आया था उस, और बाद में भारत का काजी मतलब न्यायाधीश भी नियुक्त हो गया था। 1342 ईस्वी में सुल्तान ने इसको अपना राजदूत बना के चीन भेज दिया, ठीक है। इसने मोहम्मद बिन तुगलक ने इसको चीन भी भेजा था। और मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में आप देखेंगे कि दक्षिण में हरिहर और बुक्का ने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कर दी। क्या इसका ये अर्थ निकलता है कि ये कमजोर होता गया और अलाउद्दीन बहमन शाह ने बहमनी राज्य की स्थापना कर दी, ठीक है। तो इसके शासनकाल में इसका क्या राज्य है वो छोटा होता जा रहा है, छोटे छोटे राज्य उभरते जा रहे हैं, तो मतलब इसकी जो नीतियाँ थी वो सही से लागू नहीं हो पाई, ठीक है। इब्न बतूता मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में आया था, ठीक है। अगला प्रश्न है, इतिहासकार बदायूनी ने किसकी मृत्यु पे कहा था कि सुल्तान को अपनी प्रजा और प्रजा को सुल्तान से मुक्ति मिल गई? तो ये मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में सही है, ठीक है। मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में कहा गया है कि सुल्तान को प्रजा से, प्रजा को सुल्तान से मुक्ति मिल गई। गयासुद्दीन तुगलक कौन था? ये तुगलक वंश की स्थापना गयासुद्दीन तुगलक ने की थी। उसके बाद मोहम्मद बिन तुगलक राजा बना था, सुल्तान बना। फिर फिरोज शाह तुगलक सुल्तान बना। उसका आखिरी जो सुल्तान था वो नसरुद्दीन मोहम्मद तुगलक। इसके बाद तुगलक वंश खत्म हो गया, ठीक है। अगर पूछा जाए कि सबसे जो ये सल्तनत काल है उसमें सबसे बड़ा काल किसका था? और तुगलक वंश का था। सबसे छोटा अगर पूछा जाए तो वो खिलजी वंश था, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आप याद रखना, ये बराबर छोटे छोटे परीक्षा में ज़्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन फिरोज शाह तुगलक के बारे में सही नहीं है? ठीक है, फिरोज शाह तुगलक के बारे में पूछा कौन सा सही नहीं। सर्वप्रथम लोक निर्माण विभाग की स्थापना की थी, ये बात सही है। नहरों के सबसे बड़े जाल का निर्माण किया था, ये भी सही है, उसने नहर भी बनवाए थे। दीवाने खैरात विभाग की स्थापना की थी, ये भी सही है। रोजगार कार्यालय की स्थापना की थी, ये भी सही है। एकता प्रणाली, ये गलत। एकता प्रणाली की स्थापना किसने की थी? इल्तुतमिश ने की थी, ठीक है। एकता प्रणाली की स्थापना कितने की, किसने की थी? इल्तुतमिश ने की थी। बाकी ये सब के सब काम किसने किए थे? फिरोज शाह तुगलक ने किए थे। क्योंकि जब आ, ये मरा मोहम्मद बिन तुगलक, उस समय राज्य में बहुत ज़्यादा अफरा तफरी थी, किसी को ना तो रोजगार था, ठीक है, ना तो राज्य ढंग से चल रहा था, ना खेती बाड़ी ढंग से हो रही थी। तो उसने क्या किया, नहरों का जाल बिछा दिया जिससे पानी हर जगह पहुंचे, वो खेती अच्छे से हो सके। उसने क्या किया, लोक निर्माण विभाग की स्थापना की, क्योंकि इसके काल में 300 से ज़्यादा नगरों की स्थापना हुई फिरोज शाह तुगलक के शासनकाल में, ठीक है। उसने दीवाने खैरात ठीक है, दीवाने खैरात की स्थापना की, ये इसलिए की कि जिससे मुस्लिम जो महिलाएं हैं, विधवा लड़कियां हैं, इनकी सहायता हो सके, ठीक है। इसने दीवाने बंदगान की स्थापना की क्योंकि फिरोज शाह तुगलक के समय में सबसे ज़्यादा गुलाम थे, ठीक है, गुलामों की संख्या बहुत ज़्यादा थी, तो उसने गुलामों की देखभाल के लिए दीवाने बंदगान की स्थापना कर दी, ठीक है। और उसने क्या किया, रोजगार कार्यालय बनाया कि जो जिसको रोजगार चाहिए वो हमारे आए यहाँ पे, उसको रोजगार मिला, क्योंकि वो इतने ज़्यादा नगर बसा ही रहा था, आपको रोजगार चाहिए आइए रजिस्टर कराइए जाइए काम करिए। तो ये सब बातें फिरोज शाह तुगलक के लिए सही है, ठीक है। केवल नहीं है तो कौन सा, एकता प्रणाली, एकता प्रणाली किसने शुरू की थी, इल्तुतमिश ने, ठीक है। और क्या, कुतुब मीनार के निर्माण को उसने पूरा भी करवाया था, ठीक है। और तुर्कान चहलगानी की स्थापना की थी इल्तुतमिश ने, ये सब याद रखना, ठीक है। तुर्कान चहलगानी का जो विनाश किसने किया था, वो बलबन ने किया था, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन फिरोज शाह तुगलक के विषय में सही नहीं है। ये क्या है, क्या पहला शासक था जिसने राज्य के खर्चे पर हज की व्यवस्था की थी, ये भी सही है, ठीक है। इसने राज्य के खर्चे पे हज पे भेजने की व्यवस्था की। खैराती अस्पताल दारुल, ये गलत लिखा, दारुल सफा लिखना चाहिए था, ये अस्पताल इसने बनाया, ठीक है। इसने कुवत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण करवाया, ठीक है, ये बात गलत है, ठीक है। कुवत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण जो था वो कराया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने, ठीक है, दिल्ली में कुतुबुद्दीन ऐबक ने कराया था। और एक चीज़ और कराया था, ढाई दिन का झोपड़ा अजमेर में बनवाया था और जो कुतुब मीनार थे उसकी नींव डाली थी, ठीक है। अगला प्रश्न, अगला ऑप्शन है टोपरा तथा मेरठ से दो अशोक स्तंभ लेके दिल्ली आया, ये भी सही है। हक सर मतलब सिंचाई कर, भाई उसने पांच बड़े बड़े अगर नहर खुदवाए और आपको पानी दिया तो कर तो लेगा ही, तो सिंचाई कर की भी उसने उस व्यवस्था की। ब्राह्मणों पर जजिया कर लगा दिया, ठीक है। अब जजिया कर तो जैसे जो हिंदू थे उन पे जजिया लगता था, ठीक है, और जो गैर हिंदू थे उन पे जकात लगता था। लेकिन इसने उस समय तक फिरोज शाह तुगलक के पहले क्या था कि ब्राह्मणों पे नहीं लगता, ब्राह्मणों को इस पर छूट दी जाती थी, लेकिन इसने क्या किया, ब्राह्मणों पर जजिया कर लगा दिया, ठीक है। तो इसमें हमारा सही उत्तर जाएगा कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद, क्योंकि इस, इसकी स्थापना किसने की थी, कुतुबुद्दीन ऐबक ने की थी। बाकी चीज़ें याद रखना, ये सब एक ही क्वेश्चन में समाहित करने का ये मतलब है कि मैंने सोचा कि ये दस क्वेश्चन क्यों बनाऊं, एक ही क्वेश्चन में इसकी व्याख्या कर दूं, ठीक है। इसलिए वीडियो देखने आप जरूर आया करिए, ठीक है। वीडियो जब आप देखने आएंगे तो आपका जो पूरा कॉन्सेप्ट रहेगा वो क्लियर हो जाएगा और आपको बहुत ज़्यादा इधर उधर वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। और कम समय में आपका ज़्यादा रिवीजन होगा। सैयद वंश का संस्थापक कौन था? सैयद वंश का संस्थापक कौन था? वो था खिज्र खां, ठीक है। खिज्र खां सैयद वंश का संस्थापक था, ठीक है। तैमूर लंग का ये सेनापति था, ठीक है। सैयद ये जो खिज्र खां था वो क्या था? तैमूर लंग का सेनापति था।
ये था तैमूर लंग का सेनापति। जब तैमूर जीत के जा रहा था तो उसने मुल्तान, लाहौर, दिलाप, दीपालपुर का इसे शासक नियुक्त कर दिया खिज्र खां को, ठीक है। जब यहाँ से लौट के जा रहा था तैमूर लंग, उसने क्या किया, मुल्तान, लाहौर और दीपालपुर का खिज्र खां को शासक बना दिया। तो इस प्रकार खिज्र खां क्या हुआ, सैयद वंश की एक स्थापना की, ठीक है। और इसने सुल्तान का पद धारण नहीं किया। पूछा जाता है कौन सा ऐसा संस्थापक है जो सुल्तान का पद धारण नहीं किया, तो खिज्र खां। खिज्र खां ने सुल्तान का पद नहीं धारण किया, ये अपने आप को रैयत आला बुलाता था, ठीक है। इसी से उसने अपने आप को खुश रखा। और खिज्र खां क्या था, वो तैमूर लंग के पुत्र शाहरुख को क्या करता था, जो कुछ यहाँ से आय बनती थी वो भेजता रहता था, ठीक है। अलाउद्दीन आलम शाह जो था वो क्या नाम है, सैयद वंश का आखिरी शासक हुआ, ठीक है। ये सैयद वंश का अलाउद्दीन आलम शाह आखिरी शासक हुआ। अगला प्रश्न हमारा है कि दिल्ली की राजगद्दी पर अफगान शासकों के शासन का निम्नलिखित में से कौन सा एक सही कालानुक्रम है, ठीक है। मतलब कौन अफगान शासक, अफगान शासक की अगर बात करें तो सबसे आपके दिमाग में आ जानी चाहिए लोधी वंश, ठीक है, यही अफगानी थे, ठीक है। इसमें स्थापना कौन किया, अंतिम शासक कौन बना, इसी को देखना है। तो, तो लोधी वंश की स्थापना जो की थी वो की थी बहलोल लोधी ने, ठीक है। उसके बाद सिकंदर शाह या सिकंदर लोधी शासक बना। उसके बाद लास्ट था इब्राहिम लोधी, जिसने बाबर के साथ 1526 में लड़ाई की और फिर उसमें हारा, ठीक है। तो बहलोल लोधी, सिकंदर लो, लोधी या सिकंदर शाह, इब्राहिम लोधी, ये ऑप्शन आपका सही है। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, यह हमारा जो टेस्ट सीरीज है ये टॉपिक वाइज होता है, ठीक है। ये सोमवार से शनिवार तक होता है, प्रत्येक विषय का टॉपिक वाइज, जिसमें आपका सोमवार को इतिहास विषय, फिर भूगोल, फिर संविधान, फिर विज्ञान, पर्यावरण, हिंदी, ठीक, इस प्रकार ये बराबर चलता रहता है। तो यदि अभी तक आप हमारे इस टेस्ट सीरीज से नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ आप ज़रूर जुड़ें। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया गया है, आप उस पर क्लिक करके आप सीधे जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम पे पहला ऐसा चैनल है, ठीक है, जो टेस्ट भी कराता है, टेस्ट कराने के बाद उसका वीडियो सलूशन भी देता है। अभी तक कोई भी ऐसा चैनल नहीं है टेलीग्राम पे जो आपको टेस्ट कराने के बाद वीडियो सलूशन देगा, क्योंकि वे अपना टेस्ट खुद नहीं ऑर्गेनाइज करते, वो कहीं से लाके रख देते हैं और ज़्यादातर लोग ऐसे ही करते हैं, कुछ लोग बनाते हैं, तो कैसे उसका सोल्यूशन दे पाएंगे। यहाँ पे ये जो टेस्ट कराता हूँ उसको मैं खुद बनाता हूँ, उसके बाद क्या उसका वीडियो सोल्यूशन भी आपको देता हूँ, जिससे आप कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा तैयारी कर पाएँ। तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़े और प्रतिदिन सोमवार से शनिवार तक लगातार आप टॉपिक वाइज टेस्ट दें, क्योंकि आपका टॉपिक पहले से डिफाइंड होता है, आपको वही रिवाइज करना, फिर आगे टेस्ट देना। अगला प्रश्न है कि महाराणा सांगा ने इब्राहिम लोदी को किस युद्ध में प्राप्त किया था? तो ये किस युद्ध में प्राप्त किया था? खतौली के युद्ध में, ठीक है। खतौली के युद्ध में इब्राहिम लोदी को महाराणा सांगा ने प्राप्त किया था, ठीक है।
और खानवा का युद्ध जो था महाराणा सांगा के और बाबर के बीच में हुआ था, ठीक है। ये पंद्रह सौ छब्बीस सत्ताईस, शायद सत्ता अट्ठाईस अट्ठाईस के आसपास हुआ था, ठीक। पंद्रह सौ छब्बीस में पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था, ठीक है। ये सब भी आप याद रखिएगा। किस मध्य युगीन सुल्तान को आगरा शहर की नींव डालने एवं उसे सल्तनत की राजधानी बनाने का श्रेय है? तो ये सिकंदर लोदी ने। सिकंदर लोदी ने क्या किया था, आगरा शहर की नींव डाली थी, ठीक है, और उसे अपनी राजधानी बनाया था। आ, अगर हम बात करें तो लोदी वंश की स्थापना किसने की थी? बहलोल लोदी ने। फिर उसके बाद सिकंदर लोदी उसका करवाया, उसके बाद इब्राहिम लोदी और राणा सांगा क्या, राणा सांगा इब्राहिम लोदी के बीच में ये एक युद्ध हुआ था जो कि खतौली में हुआ था, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी हरिहर और बुक्का ने, और इन्होंने इसकी साम्राज्य की स्थापना करने के बाद इसका नाम संगम वंश रखा। संगम कौन थे? हरिहर और बुक्का के पिताजी थे, ठीक है। संगम वंश की इस प्रकार स्थापना हुई, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है कि अपनी मधुरा विजय कृत में अपने पति के विजय अभियानों का वर्णन करने वाली कवयित्री थी, वो थी गंगा देवी, ठीक है। गंगा देवी ने अपने पति का जो विजय अभियान था, जो जीत के आया था, उसकी उसने एकदम अच्छे से वर्णन किया था, ठीक है। गंगा देवी याद रखना। अगला प्रश्न है कि विजयनगर के राजा कृष्णदेव राय ने गोलकुंडा का युद्ध किस राजा के साथ लड़ा था? वो कुली कुतुब शाह के साथ लड़ा था, ठीक है। कुली कुतुब शाह के साथ इन्होंने युद्ध लड़ा था। कृष्णदेव राय के बारे में यदि और जाने तो ये तुलुव वंश के शासक थे, ठीक है। ये तुलुव वंश, जैसे संगम वंश हुआ, ठीक है। संगम वंश के बाद दूसरा जो वंश आया उसका नाम था सुलुभ वंश, सलुभ, ठीक है। उसके बाद तलुव वंश, फिर अरा बीडू वंश। तो ये जो कृष्णदेव राय थे वो तुलुव वंश के शासक थे। तुलुव वंश की स्थापना वीर नरसिंह ने की थी, ठीक है, ये भी याद रखना। तुलुव वंश की स्थापना किसने की थी? वीर नरसिंह ने। इसके बाद कृष्णदेव राय शासक बने, ठीक है। कृष्णदेव राय के समय पुर्तगाली यात्री डोमियो गोस पायस विजयनगर आया था। कृष्णदेव राय के दरबार में अष्ट दिग्गज रहते थे। ये प्रश्न पूछा जाता था अष्ट दिग्गज किसके दरबार में रहते थे? तो कृष्णदेव राय के दरबार में रहते थे। इन्होंने अमुक्त मालदे और जामवंती कल्याणम नामक दो रचना की थी तेलुगु में, ठीक है। कृष्णदेव राय ने तेलुगु भाषा में दो रचनाएं की थी। पहली अमुक्त मालदे बहुत पूछी जाती है और जामवंती कल्याणम दो रचनाएं उन्होंने की थी, ठीक है। और इन्होंने हजारा मंदिर और विट्ठल स्वामी मंदिर की स्थापना कराई थी, ठीक है। कृष्णदेव राय को आंध्र भोज, अभिनव भोज या आंध्र पितामह के नाम से जाना जाता, ठीक है। ये चीजें हो गई कृष्णदेव राय को। कृष्णदेव राय को आंध्र भोज, अभिनव भोज और आंध्र पितामह के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। ये सब चीजें हो गई। और बाकी कुतुबुद्दीन ऐबक, बलबन और अलाउद्दीन खिलजी के बारे में आपको पता ही है, अब तक इसकी चर्चा कई बार हो चुकी, ठीक है।
बलबन के बारे में इसने लौह और रक्त की नीति अपनाई थी, सिजदा और पवोस शुरू किया था और फारसी त्यौहार नवरोज भी इसने शुरू की थी, ठीक है। तो इस प्रकार बलबन के बारे में यह है। विजयनगर का प्रसिद्ध हजारा मंदिर किसके शासनकाल में बना? ये कृष्णदेव राय के शासनकाल में, अभी मैंने बनाया, ठीक बताया था। ये अगला प्रश्न है, अब्दुल रज्जाक विजयनगर आया था, ठीक है। अब्दुल रज्जाक किसके शासनकाल में विजयनगर आया था? ये देवराय सेकंड के शासनकाल में विजयनगर आया था, ठीक है। देवराय सेकंड के शासन में अब्दुल रज्जाक आया था। अब्दुल रज्जाक के बारे में अगर बात करिए कहाँ का था? ये फारस का था, ठीक है। अब्दुल रज्जाक कहाँ का था? फारस का था। और देवराय प्रथम के शासनकाल में कौन आया था? इसके शासन में निकोलो कोंटी आया था, ठीक है। इसके शासनकाल में देवराय प्रथम के शासनकाल में निकोलो निकोलो मोबाइल पे उंगली से लिखते बनता नहीं, इसलिए लिखता नहीं जाता मैं मैं बोल के बता दे रहा हूँ कि देवराय प्रथम के शासनकाल में निकोलो कोंटी आया था जो कि इटली का निवासी था। देवराय सेकंड के शासनकाल में अब्दुल रज्जाक आया था जो कि फारस का निवासी था, ठीक है। और कृष्ण देवराय के शासनकाल में डोमिंग पायस और बारबोसा ये दोनों आए थे, और डोमिंग पायस और बारबोसा दोनों के दोनों पुर्तगाल के निवासी थे, ठीक है। दोनों के दोनों कहाँ के निवासी थे? पुर्तगाल के निवासी थे, ठीक है। इस प्रकार ये सब आपने देख लिया। हमारा अगला प्रश्न है, वैदिक ग्रंथों के भाष्यकार सायण सायण को आश्रय प्राप्त था, ठीक है। इसका सही उत्तर हमारा है विजयनगर राजाओं का, ठीक है। विजयनगर राजाओं के शासनकाल में सायण आया था, ठीक है। वैदिक ग्रंथों का भाष्यकार सायण को आश्रय प्राप्त था विजयनगर राजाओं का, ठीक है। इन्हीं के राज में ये रहता था। अगला प्रश्न हमारा है कि विजयनगर और बीजापुर, अहमदनगर तथा गोलकुंडा की संयुक्त सेनाओं के बीच तलीकोटा का युद्ध किस सन में लड़ा गया? ये लड़ा गया था पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में, ठीक है। ये लड़ा गया था आपका पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। तलीकोटा को और किस नाम से जाना जाता है? तो तलीकोटा को राक्षसी तंगड़ी, ठीक है, या बन्नी हट्टी के नाम से भी जाना जाता था। अगर इस नाम से भी पूछा जाए, राक्षसी तंगड़ी या बन्नी हट्टी या तलीकोटा, किसी भी नाम से पूछा जाए तो यह युद्ध हुआ था कहाँ? ये युद्ध यह युद्ध हुआ था पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में, ठीक है। ये युद्ध हुआ था आपका पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। और इसी युद्ध के बाद क्या होता है, विजयनगर साम्राज्य का पतन हो जाता है, ठीक है। यदि आप विजयनगर साम्राज्य के ध्वंसावशेषों को देखना चाहेंगे तो ये आपको तुंगभद्रा नदी के जो खंडहर है वहीं पे हम्पी नामक स्थान पे आपको ये मिलेगा कर्नाटक में, ठीक है। विजयनगर साम्राज्य की जो राजधानी थी वो थी हम्पी, और विजयनगर साम्राज्य के जो खंडहर है वो तुंगभद्रा नदी पर स्थित है, ठीक है, वो हम्पी में ही स्थित है। और अगर बात करें विजयनगर साम्राज्य की जो राजभाषा थी वो क्या थी? तेलुगु थी, ठीक है। वो राजभाषा कौन सी थी? तेलुगु थी। सन 1526 ईस्वी में बाबर ने क्या नाम है, इब्राहिम लोदी को हराया था, ठीक है। बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया था पानीपत के प्रथम युद्ध में, ठीक। फिर 1527 में बाबर ने राणा सांगा को हराया, ठीक है। बाबर ने किसको हराया? 1527 में राणा सांगा को हराया। फिर 1528 में बाबर ने क्या किसको लड़ाया? मेदिनी राय को। चंदेरी की लड़ाई हुई थी, चंदेरी की लड़ाई में बाबर ने मेदिनी राय को हराया, ठीक है। इस प्रकार बाबर ने इधर तीन लड़ाई इसके हो गए, ठीक, पंद्रह छब्बीस, सत्ताईस और अट्ठाईस, ठीक है। और पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में बाबर ने अफगानों को हराया था घाघरा के युद्ध में। तो बाबर ने भारत में कुल चार आक्रमण किए, पंद्रह सौ एक इससे पहले भी था लेकिन मुख्य रूप से चार हो गए। 1526 में इसने इब्राहिम लोदी को हराया, 1527 में इसने राणा सांगा को हराया, 1528 में इसने मेदिनी राय को हराया। पानीपत का प्रथम युद्ध, खानवा का युद्ध और चंदेरी का युद्ध, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित में से किस स्थान के खंडहर को विजयनगर की प्राचीन राजधानी प्रतिनिधित्व करती है? ये है आपका हम्पी, ठीक है, हम्पी। और ये कहाँ है? तुंगभद्रा नदी के किनारे पे स्थित है, ठीक है। और विजयनगर साम्राज्य की जो भाषा थी, राजभाषा थी, वो क्या है? तेलुगु, ठीक है। उत्तर लेखन कहाँ से करें, ठीक है। यदि आपको संविधान एवं राज्य व्यवस्था पढ़नी है, ठीक है, और इस प्रकार पढ़नी है कि आप मेंस परीक्षा में उसका आंसर राइटिंग भी कर सकें, तो आपको कहीं जाने की अवस्था नहीं, आवश्यकता नहीं है। आप री एजुकेशन के IAS academy जो है टेलीग्राम यूट्यूब चैनल, आप उसको सब्सक्राइब कीजिए। वहाँ पे लगभग 50 से 55 वीडियो में पूरी संविधान एवं राज्य व्यवस्था पढ़ा दी गई है, और वह इस तरह पढ़ाई गई है कि आप प्री में अच्छे नंबर लाए हैं, साथ में मेंस में भी एक अच्छा उत्तर लिख सकें। अभी तक यूट्यूब पे आपको ऐसे वीडियो लेक्चर कम मिलेंगे कि जो मेंस को भी ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। और इस तरीके से जब आप पढ़ेंगे तो आपका निश्चित ही यूपीएसआई में जो कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन आते हैं आप उसको भी अवधारणात्मक क्वेश्चन को आप हल कर पाएंगे। तो यदि आपको संविधान एवं राज्य व्यवस्था पढ़नी है तो आप आइए हमारे यूट्यूब चैनल पे, आप वहां से आप पूरी संविधान एवं राज्य व्यवस्था पढ़ सकते हैं। साथ में आपको पीडीएफ नोट्स भी फ्री में दे दिया गया है। और इसके साथ यदि आपको इकोनॉमी पढ़नी कठिन लगती है तो भी आप यूट्यूब चैनल हमारा ज्वाइन कीजिए, ReEducation IAS academy. यहाँ पे इकोनॉमी अभी तुरंत पढ़ाई पढ़ाना शुरू हुआ है, जो कि अगले दो महीने में ये कंप्लीट हो जाएगा। तो यदि आप ये सब पढ़ना चाहते हैं, आप टेस्ट देना चाहते हैं, तो आप री एजुकेशन ज्वाइन कीजिए। आपको कुछ भी करना है तो आप ReEducation IAS academy join कीजिए। यहाँ पे आपको सब कुछ मिलेगा समय के साथ, और आपके एग्जाम के पहले सब कुछ कंप्लीट करा दिया जाएगा। तो आप चलते हैं, इसी के साथ विदा लेते हैं। जय हिंद, जय भारत।